गर्मियों में स्तोच समझ कर करें इन फ़लों का सेवन होते हैं कई नुकसान गर्मियों के मौसम में कई सारे ऐसे फल भी होते हैं जिनका इस्तमाल काफी जादा बढ़ जाता है ये फल स्वाद में काफी बढ़िया लगते हैं इसलिए लोगों के जरीए इनका काफी सेवन भी किया जाता है हाला कि गर्मियों में इन फलों का ज़्यादा सेवन नहीं करना चाहिए नहीं तो इनके कई ज़्यादा नुकसान भी हो सकते हैं आम को फलों का राजा कहा जाता है इसका स्वाद काफी बढ़िया होता है और गर्मी के मौसम में इसका सेवन भी काफी बढ़ जाता है हाला कि आम के कुछ नुकसान भी है आम का जादा सेवन करने से तवचा में संक्रमन, अपच और दस्त की समस्या हो सकती है आम में प्राक्रतिक शरकरा जादा होती है इसलिए डायबिटीज रोगियों को इसते दूरी बना कर रखनी चाहिए लीची लीची भी ऐसा फल है जो गर्मियों में आता है हाला कि लीची का ज्यादा सेवन भी शरीर को काफी नुकसान पहुचा सकता है लीची में विशाक्त पदार्थ होते हैं जिसके कानन ब्लड शुगर लो हो सकता है इसके अलावा लीची से कई तरह की ऐलर्जी भी हो सकती है अंगूर अंगूर के काफी फायदे हो सकते हैं लेकिन अधिक मात्रा में अंगूर के सेवन से नुकसान भी जिलने पढ़ सकते हैं अंगूर के ज्यादा सेवन से वजन बढ़ने एलर्जी और आतों की समस्याओं का सामना करना पढ़ सकता है केला केले में चीनी के मात्रा काफी ज्यादा होती है अक्सर देखने को मिलता है कि जिम करने वाले लोग काफी ज्यादा केले का सेवन करते हैं हाला कि केले के ज्यादा सेवन से जी मिचलाना और ब्लड शुगर बढ़ने जैसी समस्याएं भी हो सकती है ब्यूरो रिपोर्ट न्यूस पुरान ब्यूरो रिपोर्ट न्यूस पुरान